हेलो दोस्तों, Laptop Master में आपका स्वागत है। मैं आपका दोस्त ईशांत आज फिर आपके सामने एक नई वीडियो और एक नए लैपटॉप के साथ। आज हम लेके आए हैं H P Pavilion E G three zero one eight T U। जी हाँ, पहले भी मॉडल्स की हमने unboxing करी है, जैसे थ्री जीरो थ्री सिक्स हो गया या two six two seven T U। अब आप ये पूछेंगे इसमें क्या खासियत है। जी हाँ, इसमें भी कुछ विशेष चीज है जो H P अपने लैपटॉप्स में लेके आया है। जी हाँ, सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ इसकी कॉन्फ़िगरेशन। ये है आई फाइव थर्टीन जनरेशन के साथ, सोलह जीबी रैम है। अब जो इस लैपटॉप को बाकी से अलग करता है वो है इसका स्टोरेज। हम जो भी अभी लैपटॉप की unboxing करी थी हमने, वो सब पाँच सौ बारह जीबी ssd के साथ थे। ये है वन टीबी ssd के साथ। जी हाँ, जैसे आपने पहले भी वीडियो देखी थी, हमने डेल ने लॉन्च किया था, ऐसे ही HP ने अपना लैपटॉप लॉन्च कर दिया है। E G three zero one eight U i five thirteen generation, सोलह G B RAM, one T B hard disk, Window eleven, M S office का फिंगरप्रिंट रीडर भी है। तो आज हम इसकी unboxing करेंगे और देखेंगे HP ने इसमें कुछ और भी चेंजेस करे हैं या नहीं। तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं, करते हैं लैपटॉप की unboxing. और आगे बढ़ने से पहले मैं यही कहना चाहूंगा, अगर आपने अभी तक हमारा Laptop Master चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, बेल आइकन जरूर प्रेस कर दीजिएगा। आगे भी हम ऐसी धमाकेदार वीडियोस आपके लिए लेके आते रहेंगे। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, करते हैं लैपटॉप को अनबॉक्स। तो दोस्तों लैपटॉप हमने अनबॉक्स कर लिया है। जैसे कि हर लैपटॉप में आता है, मोस्टली तीन ही आइटम्स आती हैं और एक मैनुअल भी आता है, वो इसी बॉक्स के अंदर ही अभी। सबसे पहले हम पैंसठ वाट का पावर अडेप्टर है, यूएसबी नहीं है, मतलब टाइप सी नहीं है, नॉर्मल पावर अडेप्टर है, राउंड पिन में, एक प्रीमियम पावर कोड और एक ये हमारा एक लैपटॉप। तो इसे ओपन करते हैं। देखिए, अगर मैं इसकी लुक की बात करूं तो अभी जो मॉडल्स लॉन्च हुए हैं, जितने भी H P Pavilion three zero two six है या टू सेवन या थ्री सेवन, जितने भी लॉन्च हुए हैं, लुक सेम है, एज it is है। जो कंपनी ने इसमें चेंज किया है, basically one T B S S D कर दी है, जो पांच सौ बारह ssd आ रही थी। अगर स्लीकनेस की बात करेंगे तो कंपनी ने वही स्लीकनेस मेंटेन रखी है अपनी, जो अभी तक अपने pavilion लैपटॉप्स के अंदर HP लेता आया है। तो चलिए दोस्तों इसको ओपन करते हैं। अगर हम पहले मैं आपको बैक भी दिखाता हूँ तो इसकी नॉर्मल आपको यही लगेगा, अगर फिजिकल देखेंगे तो नॉर्मली जो लैपटॉप अभी तक आ रहे थे सेम वही है, लेकिन हम इसकी स्पेक्स देखते हैं और लैपटॉप को ओपन भी करेंगे, इसका बैक पैनल भी ओपन करके देखेंगे। अगर मैं कहूँ एक हाथ से ओपन करने के लिए तो एक हाथ से ओपन नहीं हो रहा है लैपटॉप। फर्स्ट टाइम बूट करेंगे, इसे हम बूट कर लेते हैं, दस से पंद्रह मिनट लगेंगे। इतने मैं आपको इसको पोर्ट्स दिखाता हूँ। पोर्ट्स देखने के बाद फिर हम देखेंगे इसकी स्पेसिफिकेशन। हम पोर्ट्स की बात करेंगे तो जो लैपटॉप के राइट साइड में अगर आपको पोर्ट्स देखते हैं आप, तो जो सबसे पहला पोर्ट है वो एच डी एम आई है, जिससे आप प्रोजेक्टर और L E D T V connect कर सकते हैं। दूसरा पोर्ट आपको दिखाई देगा U S B super speed three point two. उसके बाद आपको मिलता है टाइप सी। आपके अगर आपने डाटा बैकअप लेना है, फास्ट डाटा बैकअप लेना है, तो आप इससे वो ले सकते हैं। उसके बाद एक पोर्ट और आपको दिखाई दे रहा है, वो three point five M M का ऑडियो जैक, जिससे आप हेडफोन और स्पीकर्स कनेक्ट कर सकते हैं। लैपटॉप के लेफ्ट साइड में आपको सिर्फ दो ही पोर्ट दिखाई देंगे, एक है चार्जिंग के लिए, लैपटॉप को चार्ज करने के लिए, साथ में है आपका U S B type A port three point two.
तो चलिए दोस्तों देखते हैं लैपटॉप की कॉन्फ़िगरेशन क्या है। सबसे पहले बात करते हैं प्रोसेसर की। तो थर्टीन जेन intel का प्रोसेसर है, आई फाइव thirteen thirty five U. Normally उससे पहले जो लैपटॉप लॉन्च हुआ था उसमें भी यही प्रोसेसर था, तो प्रोसेसर के अंदर HP ने कोई डिफरेंस नहीं रखा है। अगर हम इसकी बेस स्पीड की बात करें, अगर आपने पहले वाली वीडियो नहीं देखी हमारी तो मैं इसको भी क्लियर कर देता हूँ। अगर हमारी इसमें बेस स्पीड जो है वो वन पॉइंट थ्री गीगाहर्ट्ज़ है, लेकिन टर्बो बूस्ट टेक्नोलॉजी के साथ लैपटॉप आता है, ये बूस्ट अप होके जाएगी फोर पॉइंट सिक्स गीगाहर्ट्ज़ तक। अगर कोर की बात करूँ तो मैं टेन कोर है, जैसा कि मैं हमेशा बताता हूँ, इस वीडियो में भी आपसे शेयर कर रहा हूँ। टेन कोर में से सिर्फ दो कोर हमारे परफॉर्मेंस कोर है, बाकी आठ कोर जो है वो एफिशिएंट कोर हैं। जी हाँ, ये हमेशा याद रखिएगा, सिर्फ दो कोर आपके परफॉर्मेंस कोर है, आठ एफिशिएंट कोर है। परफॉर्मेंस कोर ही बूस्ट अप होके फोर पॉइंट सिक्स गीगाहर्ट्ज़ तक जाएगा। अदरवाइज जो एफिशिएंट कोर है उनकी मैक्सिमम जो क्लॉक स्पीड है वो थ्री पॉइंट फोर गीगाहर्ट्ज़ तक ही रहेगी। अगर हम लॉजिकल प्रोसेसर की बात करेंगे तो वो ट्वेल्व है और एल थ्री कैशे आपको इसमें मिलती है ट्वेल्व। ये भी याद रखिएगा कि ए एम डी के कोर्स कम होते हैं लेकिन वो सारे परफॉर्मेंस कोर होते हैं। अगर हम इसके कंपेयर में बात करेंगे तो ए एम डी सिक्स कोर का प्रोसेसर लेके आया है, लेकिन वो अपने सिक्स के सिक्स परफॉर्मेंस कोर देता है। मेमोरी की बात करेंगे तो सोलह जी बी की रैम आपको इसमें मिलती है। स्पीड थर्टी टू हंड्रेड मेगाहर्ट्ज़ की है। स्लॉट दो है, दोनों के दोनों यूज्ड है। अब और कुछ इसमें अपडेट करने के लिए है या नहीं है, ऑन बोर्ड है या नहीं है, वैसे हमें देख के पता चल रहा है कि ऑन बोर्ड नहीं है, लेकिन फिर भी लैपटॉप को ओपन करेंगे, हम आपको दिखाएंगे कि आपकी रैम अपग्रेडेशन अपग्रेड हो जाएगी या नहीं होगी। अगर डिस्क की बात करें तो intel की इसमें आपकी ssd लगी हुई है जो वन टी बी की है, जिसकी कैपेसिटी आपको nine five four G B मिलती है। वाईफाई की बात करेंगे तो रियलटेक का वाईफाई है, वाईफाई सिक्स ई आपको इसमें मिलता है, ब्लूटूथ फाइव पॉइंट थ्री है। Graphics, Intel Iris Xe graphics इसमें आपको मिलता है। मैं आपको बता दूं कि इसमें जैसे सोलह जीबी की रैम लगी हुई है तो दोनों स्लॉट यूज्ड हैं। अगर आप ये सोच रहे हैं कि HP ने इसमें सोलह जीबी की एक स्लॉट यूज क्यों नहीं किया कि कभी अपग्रेड करना हो तो एक स्लॉट खाली रह जाए, तो मैं इसकी इंफॉर्मेशन पहले भी दे चुका हूं, लेकिन फिर भी आपको मैं बता देता हूं कि अगर intel आइरिस graphics में एक स्लॉट में रैम यूज होगी तो वो as a Intel Iris graphics use नहीं होगा, इसीलिए हमें डुअल रैम यूज करनी पड़ती है आठ आठ जीबी की। अगर हम आठ यूज करनी है तो चार चार जीबी की यूज करनी पड़ेगी, तभी intel आइरिस graphics यूज में आएगा, अदरवाइज intel यूएचडी graphics में वो कन्वर्ट हो जाएगा।
जो अभी आप वॉइस मेरी सुन रहे थे जब हम कॉन्फ़िगरेशन पढ़ रहे थे, वो वॉइस हमने इसी लैपटॉप से रिकॉर्ड करी है। उसका हमारा पर्पस यही है आपको माइक पता चल जाए कि माइक की क्वालिटी इस लैपटॉप की कैसी है। इसमें आपको पंद्रह पॉइंट छह इंचेस की फुल एच डी स्क्रीन मिलती है, जिसके रेजोल्यूशन की बात करेंगे तो nineteen twenty by ten eighty I P S display आपको इसमें मिलता है। माइक्रो एज है, अगर हम बात करेंगे इसके पैनल्स की तो अगर आप देखें बहुत ही नैरो बेजल्स आपको इसमें मिलते हैं और स्क्रीन इसकी ग्लोसी स्क्रीन है। नॉर्मली जो पहले लैपटॉप आया था उस पर एंटी ग्लेयर थी। अगर हम बात करेंगे E G three zero two seven की, उसमें एंटी ग्लेयर स्क्रीन थी, इसके अंदर आपको ग्लोसी स्क्रीन मिलती है।
निट्स की बात करेंगे टू फिफ्टी निट्स है और पैंतालीस परसेंट एन टी एस सी आपको इसमें मिलती है। अगर हम कैमरे की बात करते हैं तो इसमें आपको seven twenty P H D camera मिलता है विद टेम्परल नॉइस रिडक्शन के साथ और integrated dual array digital microphones के साथ आपको इसका कैमरे मिलता है। तो चलिए दोस्तों लैपटॉप का बैक पैनल ओपन करते हैं और इस पे और अपग्रेडेशन के ऑप्शन देखते हैं कि और अपग्रेड क्या क्या हो सकता है। तो दोस्तों लैपटॉप हमारा ओपन हो गया है, आइए देखते हैं इसमें हमारे कहाँ कहाँ पे कौन कौन से टूल्स लगे हुए हैं। तो दोस्तों अगर आप देख रहे हैं खुला हुआ लैपटॉप तो ये है हमारा फैन और यहाँ प्रोसेसर है जो हीट सिंक के थ्रू कनेक्टेड है। मोस्टली मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ कि जो फैन हमारा वहीं लगा हुआ होता है जहां पे मदरबोर्ड नहीं होता। जस्ट लाइक ये मदरबोर्ड खत्म हो रहा है तो यहाँ हमारा फैन लगा हुआ है कि अगर फैन इसके ऊपर लगाएंगे तो लैपटॉप की मोटाई थोड़ी सी ज्यादा हो जाएगी। ये बात करेंगे तो ssd लगी हुई है, वन टी बी की ssd है। अगर आप अपग्रेड करना चाहेंगे तो आपको रिमूव करके ही अपग्रेड करनी पड़ेगी, एक्स्ट्रा इसमें कहीं भी कोई भी स्लॉट हमें नहीं दिखाई दे रहा है। बात करेंगे रैम की तो आठ आठ जीबी की दो रैम ऑलरेडी इसमें लगी हुई है। आप अपग्रेड करना चाहें तो सोलह सोलह की दो लगाइएगा, अदरवाइज आठ की और सोलह की करेंगे तो इसमें प्रॉब्लम आ सकती है। इसीलिए आप जब भी अपग्रेड करना चाहें तो सोलह सोलह की करनी पड़ेगी और दोनों को रिमूव करके। यहाँ हमारा वाईफाई सिक्स जो आपने देखा था, हमारी जो बैटरी है वो थ्री सेल की बैटरी है जो आप देख रहे हैं, इकतालीस वर्क आवर्स के साथ। अगर बैटरी बैकअप की बात करेंगे तो आप नॉर्मली आपको पांच से छह घंटे बैटरी बैकअप आपको इसमें इजीली मिल जाएगा। अगर हम स्पीकर देखते हैं तो यहाँ पे दो आपको स्पीकर्स दिखाई दे रहे हैं, दो स्पीकर्स आपको इस लैपटॉप में मिलते हैं।
तो दोस्तों आज हमने अनबॉक्स किया H P Pavilion fifteen E G three zero one eight T U. H P already E G series में काफी लैपटॉप्स को लॉन्च कर चुका है, उसमें थोड़े बहुत चेंजेस सब में ही रहते हैं। जैसे इस लैपटॉप में हमने देखा जो मेजर चेंज था वो था one T B S S D का। पहले जितने भी लैपटॉप्स आ रहे थे वो पांच सौ बारह जीबी ssd के थे, ये है one T B S S D के साथ। देखिए अगर मैं इसके बेनिफिट की बात करूं तो बहुत लोग मार्केट में डिमांड करते हैं कि जैसे उन्हें coraldraw में काम करना है या photoshop में या किसी भी चीज में, तो आजकल ऑनलाइन क्लासेस भी स्टूडेंट भी काफी होते हैं जिन्हें अपने लेक्चर्स को स्टोर करना होता है, तो काफी लोग वो डिमांड करते हैं हमें स्टोरेज ज्यादा चाहिए, पांच सौ बारह से ज्यादा, पांच सौ बारह से ज्यादा। तो इसमें वन टी बी उसी को ध्यान में रखते हुए HP ने अपना ये जो लैपटॉप है वो वन टी बी के साथ लॉन्च किया है। अगर मैं ये कहूँ आज के टीवी आज के टाइम में बहुत ज्यादा डिफरेंस भी नहीं है पांच सौ बारह जीबी ssd और वन टी बी ssd के प्राइसेस में। तो मेरा तो मानना यही है फ्यूचर में जो आप लैपटॉप लेके आए वो वन टी बी ssd के साथ ही लेके आए। अगर मैं इसकी बात करूं कि थोड़ा सा HP ने जब पांच सौ बारह जीबी से वन टी बी में अपग्रेड किया था तो इसकी रैम भी अपग्रेड कर देनी चाहिए थी, क्योंकि बहुत छोटे छोटे चेंजेस में अगर नए नए लैपटॉप्स लॉन्च होंगे तो व्यूअर्स जो होते हैं मार्केट में कस्टमर, वो बड़ा कंफ्यूज हो जाता है। बाकी आपने अगर programming करनी है, कोडिंग करनी है तो ये आप लैपटॉप ले सकते हैं। अगर आपने ऑनलाइन क्लासेस भी करनी है और आपको स्टोरेज की ज्यादा जरूरत पड़ती है तो आप ये लैपटॉप इजीली ले सकते हैं, क्योंकि स्टोरेज आपको इसमें one T B S S D मिल रही है। आपको एक्सटर्नल यूज करने की जरूरत बिल्कुल भी नहीं है, ना ही आपको अपग्रेड कराना पड़ेगा। रैम भी सोलह जी बी है, बत्तीस जी बी अपग्रेड कराने की आपको इसमें जरूरत बहुत ज्यादा नहीं आएगी। अगर आप बात करेंगे प्राइसिंग की तो HP ने इस लैपटॉप को अप्रोक्सीमेटली सेवेंटी फाइव थाउजेंड के अप्रॉक्स में लॉन्च किया। एस आर जो HP की जो सेलिंग प्राइस है वो अप्रोक्सीमेटली सेवेंटी एट थाउजेंड है। मार्केट में सेवेंटी फाइव से एटी थाउजेंड के बीच में आपको कहीं भी मिल जाएगा। और हाँ, जब भी आप ये लैपटॉप लेने जाएं HP वर्ल्ड पे तो ये जरूर ध्यान रखिएगा कि time to time extended warranty की ऑफर्स उनके पास अवेलेबल होती है। वन ईयर से थ्री इयर्स वारंटी बहुत ही बेस्ट रेट में वो आपको दे देंगे। और एक्सीडेंटल डैमेज प्रोटेक्शन भी आप इसका ले सकते हैं, क्योंकि देखिए स्क्रीन हो गई, ये बॉडी हो गई, कभी भी डैमेज हो जाए तो HP तीन साल का एक्सीडेंटल डैमेज प्रोटेक्शन प्रोवाइड कराता है। कुछ चार्जेस होते हैं नॉमिनल, वो भी जब भी आप HP वर्ल्ड पे जाए तो आप उनसे कंफर्म जरूर कर लीजिएगा। मैं आपसे एक बात और कहना चाहता हूं आज, देखिए HP अगर आपने लैपटॉप लेना है तो HP बहुत वाइड रेंज देता है। अगर मैं आपको ईजी सीरीज की बात करूंगा तो उसमें दस से बारह लैपटॉप HP ने लॉन्च किए हैं। तो जब भी आप लैपटॉप लेना लेने जाएं तो कोशिश करिएगा HP वर्ल्ड पे ही जाइएगा, वहां पे आपको सारी वैरायटी मिल जाएगी। अगर आप किसी भी एल एफ आर पे चले गए जहां पे बहुत कम लैपटॉप्स होते हैं, बेसिकली लैपटॉप्स तो वहां ज्यादा लगे होते हैं लेकिन वो सारे ब्रांड्स के लगे होते हैं, तो वो कोशिश ये करेंगे कि आपको वही लैपटॉप देना चाहेंगे जो उनके पास स्टॉक में होगा। तो इसलिए मैं हमेशा आपसे ये कहता हूँ, कभी भी आप लैपटॉप लें, चाहे आप HP का लें, चाहे आप डेल का लें, चाहे lenovo का लें, उन्हीं के एक्सक्लूसिव स्टोर से ही लीजिएगा और वारंटी भी आप उसी कंपनी की ही अपग्रेड कराइएगा, क्योंकि आप अगर कहीं भी जाएंगे थर्ड पार्टी की वारंटी लेके तो आपको वारंटी इजीली नहीं मिलती है और आपको वारंटी महंगी भी बहुत मिलती है। अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो मैं यही कहूंगा हमारा चैनल सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, बेल आइकन जरूर प्रेस कर दीजिएगा। और हाँ, ये आपको वीडियो कैसी लगी है हमें जरूर बताइएगा, पसंद आई हो तो लाइक जरूर कर लीजिएगा। आपके फिर भी कोई क्वेश्चन रह गए हैं तो हमारे कमेंट सेक्शन में आप पूछ सकते हैं। हम हमेशा कोशिश करते हैं कि अधिकतर अपने सारे व्यूअर्स के कमेंट्स का आंसर करने की हम हमेशा कोशिश करते रहते हैं। वीडियो के अंत तक हमारे साथ बने रहने का बहुत बहुत धन्यवाद। मिलेंगे अगली वीडियो में नए लैपटॉप के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।